हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online GS by Diwakar में। मैं सत्यम परमार आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। तो अब तक हमने Current Affairs के पार्ट नाइन डिस्कस किए हैं, ये पार्ट टेन है। और ये जो Current Affairs है वो आपकी सभी परीक्षाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। ये क्वेश्चंस वन लाइनर क्वेश्चन है जिनको काफ़ी डिटेल में डिस्कस किया जाएगा और इनको एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से ही रखा गया है, ज़्यादा मैटर इसमें नहीं रखा गया। तो चलिए शुरू करते हैं हम question number one. Question number one में दिया गया है, कौन सा शतरंज खिलाड़ी भारत का अठहत्तरवां ग्रैंड मास्टर बन गया है? तो ऑप्शन दिए गए इसके आदित्य मित्तल, मित्राभ गुहा, कौस्तव चटर्जी या विशाख एन आर। ऑप्शन इसका ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, कौस्तव चटर्जी। ये कहाँ के थे? ये पश्चिम बंगाल के थे। इनके बारे में बस इतना ही जानना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उन्नीस दिसंबर दो हज़ार बाईस को फ्रांस के दिग्गज फुटबॉल खिलाड़ी करीम बेंजेमा ने अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल से संन्यास लेने की घोषणा की। उन्होंने किस वर्ष बैलोन डी ओर पुरस्कार जीता? इसके ऑप्शन दिए गए हैं दो हज़ार अठारह, दो हज़ार बीस, दो हज़ार इक्कीस या दो हज़ार बाईस। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी दो हज़ार बाईस। तो किसने जीता यह? करीम बेंजेमा ने। कहाँ के थे? फ्रांस के थे। पुरस्कार का नाम क्या था? बैलोन डी ओर। और इन्होंने कब संन्यास लिया था? तो उन्नीस दिसंबर दो हज़ार बाईस को। काफ़ी आंसर है जो आपके क्वेश्चन से डिस्कस हो जाएंगे, उनमें दिए जाते हैं ये, बस थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिसंबर दो हज़ार बाईस में कौन टेस्ट क्रिकेट में पदार्पण मैच में विकेट लेने वाले विश्व के सबसे युवा गेंदबाज बन गए हैं? ऑप्शन ए दिया है रीस टॉपले, रेहान अहमद, जैक लीच या आगा सलमान। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा option number B Rehan, Rehan Ahmed. Option number B इसका हो जाएगा। रेहान अहमद थे कहाँ के? ये इंग्लैंड के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया उन्नीस दिसंबर दो हज़ार बाईस को पाकिस्तानी क्रिकेट अजहर अली ने अंतर्राष्ट्रीय टेस्ट क्रिकेट में संन्यास लिया। उन्होंने अपने करियर का अंतिम टेस्ट मैच किस देश की टीम के विरुद्ध खेला? Option A Sri Lanka, B Bangladesh, C Australia, D England. Option number इसका सी डी सही हो जाएगा, इंग्लैंड के खिलाफ इन्हों, साथ इन्होंने अपना मैच किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और ये कब किया था? ये दिसंबर 2022 में। इसमें सिर्फ इतना ही जानना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 16 से 17 जनवरी 2023 के मध्य जी ट्वेंटी बैठकों के तहत पहली थिंक ट्वेंटी बैठक कहाँ हुई थी? ये काफ़ी आपका चर्चित क्वेश्चन है। पहला दिया है पुणे, जयपुर, लखनऊ या भोपाल। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा option number D Bhopal. Bhopal कहाँ पे है? आपका मध्य प्रदेश में है। कौन सी बैठक हुई थी? तो ये पहली थिंक ट्वेंटी बैठक हुई थी। कब हुई थी ये? 16 से 17 जनवरी हुई थी। किसके तहत हुई थी ये? तो ये जी ट्वेंटी बैठकों के तहत हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनवरी 2023 में भारतीय मूल के महामारी रोग विशेषज्ञ नीरव डी शाह को किस देश के रोग नियंत्रण एवं रोकथाम रोकथाम केंद्र में प्रधान उपनिदेशक नियुक्त किया गया है? Option A Ireland, B America, C Britain या डी कनाडा। ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अमेरिका के नौ को उपनिदेशक नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, और ये थे कहाँ के? एक ये भी ध्यान रखना, ये अमेरिका के चुने गए हैं, लेकिन थे कहाँ के? ये भारतीय मूल के महामारी रोग विशेषज्ञ कहाँ थे? भारतीय थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देते हैं। 10 जनवरी 2023 को सारा अबूबकर का निधन हो गया। वह थे साहित्यकार, इतिहासकार, चित्रकार या अभिनेत्री। तो ऑप्शन नंबर ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, साहित्यकार थे। अबूबकर, सारा अबूबकर इनका नाम था। कौन थे ये? साहित्यकार। इनकी कुछ उपन्यास थे, चंद्रगिरी, चंद्रगिरी थी, थीर डाली, थीर डाली, ये इनके कुछ उपन्यास थे। नेक्स्ट, 10 जनवरी 2023 को कॉन्स्टेंटाइन द्वितीय का निधन हो गया। वह कौन थे? ग्रीस यूनान के पूर्व एवं अंतिम राजा, स्पेन के पूर्व एवं अंतिम राजा, जापान के पूर्व राजा या डेनमार्क के पूर्व राजा। ऑप्शन इसका ए सही हो जाएगा, ग्रीस या यूनान के ये पूर्व एवं अंतिम राजा थे। इनका निधन कब हुआ था? 10 जनवरी 2023 को। वैसे डेट इतनी नहीं पूछी जाएगी, फिर भी एक बार देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनवरी 2023 में सोशल मीडिया मंच मेटा ने किसे भारत में वैश्विक व्यापार कारोबार समूह का निदेशक नियुक्त किया? विकास पुरोहित, राजेश अग्रवाल या रोहित देव या निकिता अग्रवाल? ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाएगा विकास पुरोहित। और ये कौन थे इससे पहले? तो ये टाटा क्विक के सीईओ थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनवरी 2023 में ए शांति कुमारी किस राज्य की पहली महिला मुख्य सचिव चुनी गई हैं? ये जो पहले पहले करके दिया होता है ना, इन पर काफ़ी गौर कीजिए क्योंकि ये काफ़ी पूछे जाते हैं। तो राजस्थान, झारखंड, छत्तीसगढ़ या तेलंगाना? ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, तेलंगाना की ये चुनी गई है। नाम क्या है इनका? ए शांति कुमारी, पहली महिला मुख्य सचिव। नेक्स्ट क्वेश्चन, सॉरी, जनवरी 2023 में भारतीय मूल की कौन अमेरिका के कंसास राज्य में सीनेटर बनी? भारतीय मूल की, ये भी याद रखना। किरण देवी, आशा खेमका या उषा रेड्डी, सुस्मिता कुमारी। ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाएगा उषा रेड्डी, जो कि कंसास राज्य में सीनेटर बनी है। थी कहाँ की थी? ये भारतीय थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, और ये जो जगह किसकी जगह पर गई हैं? तो ये इनका नाम था टॉक हॉक, इनकी जगह पर ये उषा रेड्डी आई हैं, सीनेटर बनी। नेक्स्ट क्वेश्चन, तेरह जनवरी 2023 को पंडित मणि प्रसाद का निधन हो गया निधन हो गया। वह कौन थे? भारतीय शास्त्रीय संगीत के गायक, तबला वादक या गिटार वादक या वायलिन वादक? तो ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, भारतीय शास्त्रीय संगीत के यह गायक थे। कब निधन हुआ था? तेरह जनवरी 2023 को। और ये कहाँ पे थे? ये कर्नाटक के हुबली में डॉक्टर गंगूबाई हंगल गुरुकुल में गुरु के रूप में यह काम कर रहे थे। ये तो नहीं पूछा जाएगा, सिर्फ इतना ही पूछा जाएगा। तो ये भारतीय शास्त्रीय संगीत के गायक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, तेरह जनवरी 2023 को डॉक्टर ए डी दामोदरन का निधन हो गया। वह कौन थे? गणितज्ञ, वैज्ञानिक, इतिहासकार या पर्यावरणविद? ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाएगा ऑप्शन बी, वैज्ञानिक थे दामोदर दामोदरन। निधन कब हुआ था? तेरह जनवरी 2023 को। यह ये कहाँ पे थे? यह वैज्ञानिक थे, औद्योगिक अनुसंधान परिषद सी एस I R के रूप में थे, सी एस I R इसके रूप में यह वैज्ञानिक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में किसे गैबॉन के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है? नाम दिया गया है Ali Bongo Ondimba, Alain Claude Bainez, Ossouka Raponda या जीन येवस टीले। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी इसका सही हो जाएगा, एलन क्लाउड बाइनेज। इनको प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया। कब नियुक्त किया गया है? तो इनको 9 जनवरी 2023 को इनको नियुक्त किया गया है। और नियुक्तिकर्ता कौन है, किसने नियुक्त किया है? तो ये हैं वहाँ के राष्ट्रपति, गैबॉन के राष्ट्रपति हैं अली बोंगो ओडिम्बा। और ये किसकी जगह पर आए हैं? एलन क्लाउड बाइनेज किसकी जगह पर आए हैं? तो इनका नाम है रोज क्रिश्चियन ओसोकर रापोंडा। जो ओसोका है रापोंडा, ये पहले थे यहाँ पे प्रधानमंत्री, इसके बाद में एलन क्लाउड बाइनेज बने। और जो कि किसने नियुक्ति किसने की? तो इनकी अली बोंगो ओडिम्बा ने, जो कि वहाँ के राष्ट्रपति हैं। नेक्स्ट, 8 जनवरी 2023 को वरिष्ठ भाजपा नेता केसरीनाथ त्रिपाठी का निधन हो गया। इससे संबंधित कथनों पर विचार कीजिए। यह वर्ष 2014 से 2019 तक पश्चिम बंगाल के राज्यपाल थे। वह उत्तर प्रदेश विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष थे। इसमें दो ही ऑप्शन दिए गए हैं, ऑप्शन इसके पूछे गए हैं, संबंधित विचारों पर सही बताना है हमें। केवल एक, बी में एक और दो दोनों दिए गए हैं, सी में दो और डी में से कोई नहीं दिया गया है। तो इसका ऑप्शन हमें सही ढूंढना है। ऑप्शन इसके एक और दो दोनों सही रहेंगे, ऑप्शन नंबर इसका बी सही हो जाएगा, क्योंकि ये पश्चिम बंगाल के राज्यपाल थे, ये बिल्कुल सही है। विधानसभा के पूर्व अध्यक्ष थे उत्तर प्रदेश के, ये भी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जनवरी 2023 में भारतीय मूल के स्वप्न धैर्यवान किस देश में टोल रोड अथॉरिटी के निदेशक के रूप में शामिल हुए? तो पहला दिया है इसका ब्रिटेन, मैक्सिको, कनाडा या अमेरिका। ऑप्शन नंबर इसका सही हो जाएगा ऑप्शन डी सही हो जाएगा, अमेरिका के ये शामिल हुए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन, जनवरी 2023 में किस भारतीय अमेरिकी अंतरिक्ष विशेषज्ञ को नासा का मुख्य प्रौद्योगिकीविद नामित किया गया? तो डॉक्टर विवेक लाल, राज श्रीवास्तव, एसी चरानिया या स्वप्न धैर्यवान। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा एसी चरानिया। ये थे भारतीय अमेरिकी अंतरिक्ष विशेषज्ञ, इनको नासा का मुख्य प्रौद्योगिकीविद के रूप में इनको नामित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओहो, दिसंबर 2022 में कौन भारतीय सेना के नए इंजीनियर इन चीफ नियुक्त किए गए हैं? तो ले लेफ्टिनेंट जनरल हरपाल सिंह या जनरल दिनेश सिंह चौहान, जनरल अरविंद बालिया या जनरल दीपक बत्रा। तो इसका ऑप्शन सही दिया गया है option number D, lieutenant general Arvind Walia. कब किया गया था इनको? दिसंबर 2022 में। किसका स्थान लिया है? एक ये भी तो इन, इन्होंने स्थान लिया है लेफ्टिनेंट जनरल हरपाल सिंह का, इनका इन्होंने स्थान लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 9 दिसंबर 2022 को ग्रांट बहाल का अर्जेंटीना और नीदरलैंड के मध्य विश्व cup quarter final match cover करते समय निधन हो गया। वह किस देश के प्रसिद्ध फुटबॉल लेखक और पत्रकार थे? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लग रहा है। ऑप्शन इसका ए जर्मनी, अमेरिका, फ्रांस या इंग्लैंड। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अमेरिका थे। निधन कब हुआ था इनका? 9 दिसंबर 2022 को। कब हुआ था ये? तो अर्जेंटीना और नीदरलैंड के मध्य में जो विश्व कप था उसके मध्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, उनतीस दिसंबर 2022 को एम एस प्रभाकर का निधन हो गया। वह थे लेखक एवं पत्रकार, पर्यावरणविद, गणितज्ञ या समाजशास्त्री। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ये एम एस प्रभाकर थे, जो कि लेखक और पत्रकार दोनों थे। इन्होंने कामरूपी नाम से ये प्रसिद्ध भी थे कन्नड़ जगत में। कहाँ पे थे ये? कन्नड़ में कामरूपी इस नाम से ये प्रसिद्ध थे। इनके काफ़ी उपन्यास भी थे। कुदुरे मोटे, कुदुरे मोटे ये इनका एक उपन्यास था। इनको साहित्य, जो कि कर्नाटक में इसके लिए इनको साहित्य अकादमी पुरस्कार भी मिला था। और भी इन्होंने कन्नड़ भाषा में अपने कई उपन्यास लिखे, वो नहीं है काम के, लेकिन ये काम का है कि ये कौन थे? लेखक एवं पत्रकार थे एम एस प्रभाकर। और ये थे कहाँ के? तो ये कन्नड़ के थे, साहित्य एवं पत्रकार। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाईस दिसंबर, ओहो, बाईस दिसंबर 2022 को केंद्र सरकार ने किसे सऊदी अरब में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया है? भारत का नया राजदूत सऊदी अरब में डॉक्टर राजीव चंद्रा, डॉक्टर सुहेल एजाज खान, प्रवीण कुमार या दिनेश कुमार। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा डॉक्टर सुहेल एजाज खान। इनको सऊदी अरब में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है। और ये कहाँ थे कौन? तो ये भारतीय विदेश सेवा के आईएफएस वरिष्ठ अधिकारी थे। नेक्स्ट, दिसंबर 2022 में केंद्र सरकार ने किसे देश का कार्यवाहक मुख्य सतर्कता आयुक्त सीबीसी नियुक्त किया गया है? तो इसके ऑप्शन दिए गए हैं शरद कुमार, सुरेश एन पटेल, प्रवीण प्रवीण कुमार श्रीवास्तव या संजय कोठारी। ऑप्शन इसका सही हो जाएगा option number C, Praveen Kumar Srivastava. इनको सीबीसी नियुक्त किया गया है। किसका इन्होंने स्थान लिया है? तो इन इन्होंने प्रवीण कुमार ने स्थान लिया है सुरेश एन पटेल का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तीस दिसंबर 2022 को किसने मोयल लिमिटेड के नए अध्यक्ष सह प्रबंधन प्रबंध निदेशक सीएमडी के रूप में पद ग्रहण किया? अजीत कुमार सक्सेना, राजीव राय या शिव मोहन सिंह या प्रवीण कुमार श्रीवास्तव। तो इसके ऑप्शन दिए, ऑप्शन के हिसाब से इसका सही हो जाएगा अजीत कुमार सक्सेना। ऑप्शन नंबर इसका ए सही हो जाएगा। कब किया गया तो इनको तीस दिसंबर 2022 को हाँ, इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन, 30 दिसंबर 2022 को जानकी बल्लभ का निधन हो गया। काफ़ी निधन हुए हैं। वह थे रूसी साहित्य विशेषज्ञ, चीनी साहित्य विशेषज्ञ, पर्यावरणविद या इतिहासकार। तो ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, यह थे एक चीनी साहित्य विशेषज्ञ थे। और ये कैसे, ये 1956 में हिंदी भाषा के विशेषज्ञ के रूप में कहाँ पहुँच गए थे? ये चीन पहुँचे थे 1956 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, 26 दिसंबर 2022 को केंद्र सरकार ने किसे भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण एनएचएआई का नया अध्यक्ष नियुक्त किया? संतोष कुमार यादव, सुखबीर सिंह संधू या अलका उपाध्याय, दिनेश सिंह दिनेश सिंह। तो ऑप्शन इसका सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, संतोष कुमार यादव। इनको भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण का नया अध्यक्ष इनको चुना गया है। उत्तर प्रदेश कैडर के आईएएस हैं, इनको चुना गया। किसका स्थान लेंगे ये? तो ये स्थान लेंगे अलका उपाध्याय का। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा बस, तो आज के सेशन में सिर्फ इतना ही। सेशन कैसा लगा आप ज़रूर बताएं, अपने सभी फ्रेंड्स तक इसको शेयर करें और हमारा ऐप है online GS by Diwakar, उसको भी डाउनलोड करें और इसके सभी लिंक्स आपको टेलीग्राम चैनल से भी मिल जाएंगे जिसका नाम है online GS by Diwakar. तो तब तक के लिए मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए धन्यवाद।